और आप लूगों पता ही यह बेड़ का क्या क्या आता है भेड़ का जो खाल होता है उससे पूउन्ठ निकलता है जिसे हम लोग तरह तरह के सोइटर और जयकीट बनाने का जो कार के राता है ठादे के दिनों में तो देख सकते हैं क Labour का क्थारों ना दोनों सम्झाय तो आज आपके के बहुत दिनों के बाद मैं एक अनुखा वीडियो लेकर आया हूँ जहां लोग स्टुडेंट या पढ़ने वाले जो लोग होते हैं यहां कर शीखते हैं और ही देशकते हैं यह बहुत ही बड़े फार्म में फैला हुआ है और हम लोग इसके ना जाने वाले है कि यहां पे कैसे भेड और बकरी पारण करणा जाता है और किस। भीकरी फार्म खिना चाहते हैं तो यहां से भी देख सकते हैं कैसे लोग बकरी पारण करते हैं किस। चाश्या करते हैं और भुए अनुखा वीडियो आप लोग ये इसके लिहे offerings में लेकरा हूँ कैसे ट लोग आते पढ़ने के लिए तो चलिए हम लोग यहां का इंज्वाइले करते हैं और कुछ जनकारी महत्तों इंपर्टन बाते आप लोग को बताने वाले जूटे के अंदर आप लोग वीडियो बने रहिएगा आज हम लोग साथ एक ननी सी लिटिल एजेंस बच्ची आज हम के लाता है देख सकते यह बच्ची उत्साहित है देखने के लिए भेड़ बकरी तो चलिए हम लोग चलते हैं और वीडियो को आगे बढ़ाते दोस्तों यह सकते हैं जहां पर कब से कब देड़ सो यह सो से ज्यादा भेड़ है किसना से भेड़ों को पाला जाता है यहां प क्या कि यह भेड़ है और आप लोग पता ही यह भेड़ का क्या कि आता है भेड जो खाल होता है उससे प्रूंद्ध निकलता है जिसे हम लोग तरह तरह के सोईटर और जैकेट बनाने का जो कारी किया जाता है ठंडे के दिनों में तो देख सकते हैं कितनी ददादों में भेड़ पाला जाता है यह पस्टेशन केंद्र है यह देखिए दोस्तो और आईए आप लोगों दिखाते हैं इस वीडियो के अंदर भेड़ लोग यह सकते हैं गर आप लोग भी भेड़ बक्री पालान करना चाते हैं तो आप लोग भी सुरुवात कर सकते हैं भेड़ पालान बक्री पालान यह देखिए कितनी दितात में यहाँ पे भेड़ है यह लगता बीमार है दोस्तों यह भेड़ बेबी भेड़ किसा से अपनी मां का दूत पीरी है देखे कितनी क्यूट लिटिल जैंस है और देखे उतने ही जीम से और उतने ही प्यारी लिटिल यहाँ पे आई है भेड़ का इंज्वाइलेन ने देखने के लिए गॉड़ पान घुनने के लिए यह सकते है दोस्तों आप लोगों पता है अगर आप वक्री पालन करना चाते हैं तो वक्री को किस तब ना सकाके और क्यांकि आपको पता ही है कि बाहर ना सके कि वह चोट हो सकती है चोट लग सकती इससे की काफी नुक्सान हो सकता है तो आईए आप लोग दिखाना चाहता हूं किस तरह से तार के अंदर इस फार्म के अंदर में बक्रियों को रखा गया है और आप लोग भी अगर नया बक्री फार्म को ना चाहते हैं अपने घर में य यहां पर कितनी सारी तदात्मे बक्रियां हैं जो परसिशन केंद्र हैं यह कांके के वेट्णरी पर यहां पर ट्रेंग जाता है दोस्तों जो श्ट्रेंड होते हैं या पढ़ने वाले या सीखने वाले जो फार्म खुलने वाले होते हैं वो उन लोग के लिए यह परसिशन के के अंदर आया हूं दोस्तों और देख सकते हैं यहां सारे नसल की है देखिए इसका जो यह जो बक्रिया है किस तरह से दाना खा रही है किस तरह से लोग वो अंदर यहां ट्रेनिंग जाता है इस परसंट के अंदर तो मेरे दल दिल्चस्प वीडियो को अगर आप लोग अच दोस्तों यहां पर मेल और फिमेल को रखा गया है आईए देखाते आप लोगों देखिए दोस्तों किस तरह से यहां पर मेल बक्रा जो होता है वो रखा गया है क्योंकि आपको पता है कि बक्रा और बक्री बक्री को गाविन करने के लिए बख्रेट की जुरत होती है इसलिए इस फार्ब गेंदर तीब मेल घेड़ था और यहां पर कम से कम धूती तर्व कम से कम साथ से दस मेल बक्रा है जो यहां पर रखा गया है ट्रेनिंग के लिए और यह लोग चारा खा रहे हैं और यह कुछ सरकारी जो यह होता है वो रखा दोश्तों आप लोग की साथ में देखाया कि काके के बेट नरी में कान जान जाएं जहां पर भेड अर बक्रीत किसीट गेटर की आप這邊 아 तो तीन सौरी दोस्तों मेल तीन भेट थे और दस मेल बकरा थे तो अगर हमारा वीडियो आप लोग अच्छा लगा हो तो इस धर खंडी भाय की चैनल को आप लोग धेड़ सरा लाइक और प्यार दे सकते सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों बहुत ही मज़ा आया इस फा चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो पर नई ब्लोग के साथ तक तब आप लोग घर में रहें और सुरक्षित रहें क्यूंकि अभी कोवीड का भी टायम आ चुका है दोस्तों अभी लगभग कोवीड हर भारत में कम से कम 24 घंटे में कम से कम 7-8000 कोवीड निकल रहा है और कम से कम 100 लोग की जान जारी है परती दिन तो आप लोग घर में रहा है और मेरे वीडियो को इंजवाए करेगा दोस्तों तो चलिए हम बग चलते हैं नई वीडियो पर ने ब्लोग में तक तब आप लोग घर में रहा है शेफ रहें